नमस्कार आप देख रहे हैं टाइन्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ शबी इन दौर में 75 वे गंटन्त डिवस के उपलक्ष में सेंट्रल जेल से 12 कैदियों को अच्छे आचरण के चलते रिहा किया गया इस दौरा नम आखों से बंदियों ने गलती से हुए अपराद का उन्हें जीवन भर प्रस्तावा रहने की बात कही रिहा हुए बंदियों को प्रशस्ती पत्र और उनकी द्वारा किये गए कारिक का पारिश्ट्रमिक शुल्क का भी जेल प्रिशासन द्वारा भुकतान किया गया इन दौर की सेंट्रल जेल से 75 वे गंटन्त दिवस के उप उनका कहना था कि अप्राध से दूर रहा जाता है अप्राध से नहीं क्योंकि अपराधी भी मानव जाती का ही एक अंश है और आखों से रिआ हुए बंदियों ने कहा कि दूबरास से वौ कभी भी गलती नहीं करेंगे और वहीं एक रहा हुए बंदी का कहना था कि जीजा और जीजी द्वारा उनके जेल के अंदर जाने के बाद उनके बच्चों को लालन पालन किया गया जो उन्हें 45,000 रुपै परिश्रमिक जेल में मिला है वो उनके चर्णों में रख देंगे और दोबारा से कभी अपराद क गलियों में कदम नहीं रखेंगे तो वहीं एक बंदी निकाय कि मेरे आगे पीछे कोई नहीं है मैं अपना जीवन अब अपराद से दूर रख कर भगवान की भक्ती में लगाऊंगा और यहां से घर जाने के बाद सीधा आयोध्या में श्री राम लला के दर्शन करने हैं आज गरतन दिवस के अउसर पर साशन के द्वारा माफी प्राप्त करके और अच्छे आचरण और अनुशाशन में रहने के करण आज केंदी जिर इन दौर से बारा बंदियों की जो कि अब जीवन कारावास के से उनकी रिहाई पर देखा जा रहा है कि अब शाशन के ल कैसे किया जाए और मद्यपदेश सरकार द्वारा जो है अब उस वर्ष में चार बार बंदियों के लिए रहाई जिसमें पहले हम सिर्फ 26 जनवरी और 15 अगस पर रहाई होती थी लेकिन विगत दो सालों से जो है दो अक्टूबर कांधी जैनती और बाबा साब अमवेटकर जैनती के उपलक्ष में 14 अप्रेल को भी रहाई होने लग गई है इससे बंदियों को मिश्चिय रूप से बहुत फायदा मिलता है क्योंकि यदि कोई बंदी की सजा फरवरी महा में पूरी होती है तो उसको अगस तक का इंतजार करना पड़ता था और इस तरीके से वो दो रोजगार की कहिना कई समस्या इससे लेकर जेल प्रबंदन की तरफ तो ब्वस्ताय कराई जाएगे इस जो बंदी चूटे है इसमें से छे बंदी तो ऐसे हैं कि जो जिल दिन सजा हुई थी उस दिनांग से लगा कर आज तक जेल में ही हो कभी पैरवल भी नहीं गए है तो को हमारे मदद ची आउश्रकता लगेगी तो जेल प्रसाशान उनकी पूरी मदद करेगा कैदियों को यही संदेश है कि आप जीवन में जो भी आप से भूल चूख हो गई हो उसको भूल करके जैसे कि गांदी जी की धानना है कि घरना जो है अपरादी से नहीं अपराद से करना चाहिए तो अनुसाशन जो है उसमें यदि आप रहेंगे तो आप जो है साशन की नितियों का लाब पाएंगे और इसा खुशल अपने घर और अपने परिवार के बीच में पहुंच पाएंगे उस्तों क्या जगड़ा हो गया तो उसमें जगड़े में गए सामने आल पस्तावा और कुछ भी गलत काम करेंगे उसका पस्तावा एक ना एक दिन होगा अब उनको शुरू में ऐसा लगेगा कि नहीं यह सब ठीक है अब यहां से रहा हो रहा है तो क्या काम का चाहिए मेरा जो पहले का काम था फोटोग्राफरी का हुए काम वापस रिनू में करूँगा मैं मेरे को आजीवन कई सजा थी और थीन साल उपर था आजीवन के नी भरने पर दस अजार उपर जुरूमाना लगाया था तो वो में भर जुका हूँ बाई की लड़की के हो गया था वो उसी में मानसिक जसा खराग थे ने इसका हूँ मानसिक जसा में इसा लग चिरचिड़ा पन था मैं गुस्सा पन आगया था शरीर कितने साल के सजा काटी है हमने चवदा साल पच्छीज दिन का कर रहे हैं अब क्या गुना करने से तोबा कर रहे हैं तोबा बिलकुल तोबा और घर जाके कुछ दंदा कुछ तुकान दारी कुछ करेंगे बस्तावा हो रहा है आपको बस्तावा है ना जेल में आकर तोबा कर रहे हैं है मेरा माम के प्टान सिंह है कहां के रहे हैं सिंहाम इस थेखिये अब आपके मुबाई और स्मार्थ टीवी पर लाइए प्लेंस तोलशे दावनोट करें ताइमस्मार्थ टिव्याथ